हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, आज का जो टॉपिक होने वाला है वो आप सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद टॉपिक होने वाला है और मुझे लगता है इस प्रॉब्लम से Pulsar N S two hundred के लगभग निन्यानवे परसेंट राइडर्स इस प्रॉब्लम से परेशान होंगे। जी हाँ, सही सुना आपने, निन्यानवे परसेंट। और वो प्रॉब्लम है क्या? इसके ब्रेक पेडल की पोजीशन। कंपनी से जो इसकी ब्रेक पेडल की पोजीशन आती है वो बहुत ही ऊपर एकदम ही अनकंफर्टेबल रहती है। गाड़ी ब-, चलाते टाइम बिल्कुल भी उसमें कंफर्ट महसूस नहीं होता है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने इसकी ब्रेक पेडल पोजीशन को कुछ एडजस्ट करवा के रखा है। ब्रेक पेडल को कटवा के अलग से वेल्डिंग करवा के मैंने इसको कुछ करवा के रखा है अपने हिसाब से। तो अभी मैं आपको एक जूते के थ्रू समझा देता हूँ कि कंपनी से इसकी जो पोजीशन आती है वो आप देख सकते हैं लगभग इतनी ऊपर रहती है और अभी हमने इसको कुछ नीचे की ओर इस तरीके से एडजस्ट करवा के रखा है। ठीक है दोस्तों, और आप देख सकते हैं ये यहाँ से कट करवा के मैंने एडजस्ट करवाया था। लेकिन अभी जो मुझे प्रॉब्लम महसूस हो रही है वो ये हो रही है कि ये जो इसका फुटरेस्ट और ब्रेक पेडल का जो डिस्टेंस है वो काफ़ी पास हो गया है। तो इसको दूर करवाने के लिए मैं इसको फिर से कट करवा के फिर से वेल्ड करवाऊंगा। और इसी, इसी वीडियो में मैं आपका, अगर आपका कंपनी से जैसा आता है ब्रेक पेडल वैसा ही है तो उसको आपको कैसे एडजस्ट करवाना है वो भी बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए जल्दी से मैं इसके ब्रेक पेडल को खोल के ले लेता हूँ, उसके बाद आपको समझाऊंगा किस तरीके से आपको एडजस्ट करवाना है। तो ये देखिए दोस्तों, इसका ब्रेक पेडल बाहर आ चुका है और ये देखिए दोस्तों, ये रहा इसका ब्रेक पेडल और मैंने इसको कुछ इस तरीके से काट के पहले वेल्ड करवाया था, आप देख सकते हैं। तो अभी जो है मैं इसको साइड साइड से इसकी जो वेल्डिंग है उसको ग्राइंडर से काट के और फिर इसे कैसे वेल्डिंग कराना है वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों। अरे भाई तुम कहाँ जाओगे, आओ आओ, क्या हुआ क्या हुआ? देखो तुम्हें सब देख रहे हैं, वीडियो में आ गए तुम भी। तो दोस्तों ये रहा हमारा ब्रेक पेडल और चलिए अब इसको जल्दी से काटना स्टार्ट करते हैं। और ये देखिए ग्राइंडर में मैंने ब्लेड वगैरह लगा लिया। और दोस्तों अब इसको हम एकदम ही पूरा जो इसका मेन लोहा है उसको एकदम ही जड़ से नहीं काटेंगे। और इसकी जो मैंने पुरानी वेल्डिंग करा के रखी है उसको सिर्फ कोने-कोने से ही काटेंगे। जो मैं आपको कैंची से दिखा रहा हूँ वहाँ वहाँ से वेल्डिंग को हल्का हल्का कट करके अपन ये कोशिश करेंगे कि इसका जो ब्रेक पेडल है वो पूरा ही सेफ निकल जाए।
तो दोस्तों देखिए, ये कुछ इस तरीके से कंपनी से वेल्ड होके आता है और मैंने इसको अभी अपने हिसाब से वेल्ड करा के रखा था अपने पोजीशन के हिसाब से। लेकिन दोस्तों अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम इसके टीथ से एडजस्टमेंट कर लें तो वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसका जो ये वाला हिस्सा होता है ये फुट रेस्ट के एल्युमिनियम वाला जो फुट रेस्ट लगा रहता है गाड़ी में उसके हिस्से पे टकराता है। तो आप इसके टीथ कितना भी एडजस्टमेंट कर लें लेकिन वो पोजीशन इसकी वही की वही रहेगी, आपको काट कर ही इसको एडजस्ट करवाना पड़ेगा। चलिए मैं गाड़ी में लगा कर एक बार आपको समझा लेता हूँ। तो दे, ये देखिए दोस्तों, तो ये देखिए दोस्तों, इसका जो ये वाला हिस्सा होता है वो फुटरेस्ट के ऊपर वाले हिस्से में टकराता है जो ब्रेक पेडल को होल्ड करके रखता है। तो इसी कारण आप यहाँ टीथ से अगर कितना भी एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे तो वो एडजस्ट नहीं होगा और वो वापस अपनी उसी पोजीशन पर आ जाएगा और आपको काट कर ही एडजस्ट करवाना पड़ेगा। ठीक है, चलिए मैं अब आपको दिखाता हूँ कंपनी से इसकी जो पोजीशन आती है वो लगभग कुछ, एक सेकेंड, ये कुछ ज़्यादा ही ऊपर हो रहा है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। <clears throat> Company से जो इसकी पोजीशन आती है वो लगभग कुछ इस पोजीशन पे आती है, आप ये देख सकते हैं, ये लगभग कुछ इस पोजीशन पर आती है, ये इस पोजीशन पर, जिससे हमारे एंकल में काफ़ी दर्द होने लगता है और बहुत ये बहुत ही अनकंफर्टेबल पोजीशन है ब्रेक पेडल की। और अभी आप जो देख सकते हैं वो मैंने जो एडजस्ट करा के रखा था वो लगभग इस पोजीशन पर करवा के रखा था और अभी जो मुझे प्रॉब्लम थी सिर्फ वो फुटरेस्ट और ब्रेक पेडल के डिस्टेंस की थी। तो दोस्तों अब आपको इसे वेल्डिंग कैसे कराना है मैं बता बता देता हूँ। आप देखिए जिस तरीके से मैंने ये काट के रखा है अपने ब्रेक पेडल को, आपको भी वैसे ही काटना हैगा। और ये जो आप देख रहे हैं ब्रेक पेडल का जो पीछे वाला हिस्सा है और आगे वाला हिस्सा है, इन दोनों को एकदम एक सिधाई में, दोनों को एक सीध में वेल्ड कराना है। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों आप ये देख सकते हैं मैं इसको वेल्डिंग करा के ले आया हूँ और वेल्डिंग कराने के बाद इसमें मैंने अच्छे से ग्राइंडिंग वगैरह करके जो वेल्डिंग का उभरा हुआ हिस्सा रहता है उन सबको अच्छे से घिस के पूरा फिनिश कर लिया है। अब हम इसमें ब्लैक कलर का पेंट वगैरह कर देंगे ताकि जिससे रस्ट वगैरह ना लगे। और दोस्तों आप ये देख सकते हैं ये जो ब्रेक पेडल की शाफ्ट होती है इसमें मैंने ग्रीसिंग कर ली है, आप भी इसमें ग्रीसिंग कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, कुछ नहीं करना आपको, आपको ये छः नंबर के दो एलन की बोल्ट जो है उनको खोलना है और शाफ्ट को पीछे की ओर यूँ धक्का देना है। अभी तो साइलेंसर अड़ रहा है इसलिए बाहर नहीं आ पाएगी, इसलिए आपको ये दोनों एलन की के बोल्ट खोलना है बाहर और ये पूरा एल्युमिनियम का जो हिस्सा है बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपको शाफ्ट को धक्का दे के पीछे की ओर निकालना है, उसमें आप ग्रीसिंग कर सकते हैं। और ये जो आप एल्युमिनियम का हिस्सा देख रहे हैं इसके अंदर एक लोहे का बुश लगा रहता है, तो इसमें ग्रीसिंग करना ज़रूरी रहता है ताकि हमारे जो ब्रेक्स हैंगे उनके मूवमेंट अच्छी रहे, ब्रेक पेडल की मूवमेंट अच्छी रहे। तो इसलिए आप भी इसमें ग्रीसिंग कर सकते हैं। और मैं इसका वीडियो तो नहीं बना पाया। और आप ये देख सकते हैं अब हमारे जो ब्रेक पेडल है वो सूख चुका है आधे घंटे के ब्रेक के बाद। तो चलिए अब इसको लगाने का काम स्टार्ट करते हैं हम।
तो दोस्तों ब्रेक पेडल लगाने के लिए हमें इसकी शाफ्ट और ब्रेक पेडल के टीथ को एडजस्ट करना होगा। उसको एडजस्ट करने के लिए हमें ये जो ब्रेक पेडल की जो सामने आप देख सकते हैं, हमने ब्रेक पेडल में एक चाकू फंसा लिया है ताकि इसका गैप बढ़ जाए और ये शाफ्ट में आसानी से फंस जाए। तो आप ये देख सकते हैं मैंने शाफ्ट को ऊपर कर लिया है ताकि ब्रेक पेडल में ज़्यादा प्ले ना आए, ठीक है। मैंने फिर इसको लगा लिया। तो अब मैं इसकी प्ले चेक कर रहा हूँ, परफेक्ट आई है, यानी कि जो ब्रेक पेडल है वो टीथ की शाफ्ट में और ब्रेक पेडल के जो टीथ है अच्छी सेटिंग के साथ एडजस्ट हुआ है। और उसके बाद अगर हमें प्ले हल्की सी महसूस हो रही है तो आप ये देख सकते हैं, ये जो ब्रेक मास्टर सिलेंडर की जो पुश रॉड होती है उसमें एक दस नंबर का नट दिया रहता है, आप उसको खोल करके एडजस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ब्रेक पेडल की प्ले को आपको एडजस्टमेंट करने के लिए आप ये देख सकते हैं, ये जो दस नंबर का नट दिया हुआ है इसको आपको खोल लेना है। और उसके बाद आपको ये जो पुश रॉड दी हुई रहती है अंदर की ओर, इसको आगे की ओर घुमाएंगे तो इसकी प्ले एडजस्ट होती जाएगी, आगे की ओर घुमाएंगे तो प्ले कम होती जाएगी और पीछे की ओर घुमाएंगे इस रॉड को तो प्ले बढ़ती जाएगी। तो अभी मुझे हल्की सी प्ले ज़्यादा लग रही है तो मैं आगे की ओर घुमा रहा हूँ और अब मुझे प्ले ठीक लग रही है तो मैं इसको यहीं पर रोक कर इसका जो दस नंबर का नट जो खोला था हमने उसको वापस से कस लेंगे, ठीक है। <clears throat> तो देखिए मैं मैं नट को मैंने कस लिया है। अब उसके बाद हम ब्रेक पेडल की प्ले को चेक करेंगे। और दोस्तों ब्रेक पेडल की प्ले मुझे इतनी ठीक लग रही है, बाकी मैंने आपको ब्रेक पेडल की प्ले को एडजस्ट करने का भी तरीका बता दिया है, आप अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे वैसा कर लीजिएगा। और फिर उसके बाद हम ये जो हमने बारह नंबर के बोल्ट को खोला था उसको वापस वैसे ही लगा लेंगे। <clears throat> और बाकी आप दोस्तों देख सकते हैं हमारे ब्रेक पेडल की कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। इसको मैंने जब ग्राइंडिंग वगैरह अच्छे से कर लिया है तो ये देखिए आप वेल्डिंग वाला हिस्सा भी ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया फिनिशिंग आई है। जब मैंने इसमें पेंट वगैरह पूरा कर लिया है तो अच्छी फिनिशिंग आई है। चलिए अब मैं आपको इसका रिव्यू दे देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, अब जो ब्रेक पेडल है वो लगभग कुछ इस पोजीशन पे आ गया है। कल को यदि आप किसी मोटे सोल का या स्पोर्ट्स शूज़ भी पहन करके गाड़ी राइड कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल नहीं लगेगा, बहुत ही कंफर्टेबल पोजीशन आ चुकी है ये। और मैं भी अधिकतर स्पोर्ट्स शूज़ पहनकर ही गाड़ी राइड करता हूँ तो मुझे बहुत दिक्कत होती थी, इसलिए मैंने सोचा है कि ये वीडियो बना लूँ। और इसका मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाया था, अगर आपने वो नहीं देखा हो तो आप आई बटन में ऊपर जाकर देख सकते हैं। और पहले जो हमारी प्रॉब्लम थी वो ब्रेक के foot rest sorry brake pedal और फुट रेस्ट के बीच के जो डिस्टेंस की थी वो आ रही थी, और अब आप देख सकते हैं डिस्टेंस भी काफ़ी दूर हो गया, जो कि बहुत ही अच्छी पोजीशन है।
तो दोस्तों अगर आपके पास भी Pulsar N S two hundred है और आप भी उसकी जो कंपनी से स्टॉक वाली ब्रेक पेडल की पोजीशन आती है उससे आप भी परेशान हैं तो आप इस तरीके से ब्रेक पेडल को कटवा कर अपने हिसाब से एडजस्ट करवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, जिससे हमारी जो भी नेक्स्ट टेक्निकल वीडियो होगी वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकेगी। Thank you दोस्तों।